हेलो फ्रेंड्स, तोड़े भी आ गोईंग टू लर्न केटिया, केटिया इंट्रोड़क्शन टू स्केचर पार्ट वन यहाँ पर आप आप सिखेंगे कि टूडिक को किस तरह से 3D में कनवर्ट किया जाता है लेकिन उससे पहले हम जानेंगे पूरी तरह सेτέ टूरwiet प्रट किस तरह करता है कोण से टूल से कमांड से और किस मैथटड़ लॉघ से हम उससे पूरा करने वाले है यह आप जानोंगे आप देख सकते हैं मैंने फाइल को नाम दिया है sketchr01 और यहाँ आप देख सकते हैं हम अभी workbench में आच चुके हैं यहाँ जो बीच में आपको दिख रहा है access system जिसे हम कहते है absolute access system यह जो ती access का insertion है तब जाके मिलता है absolute access system we are going to hide this access system we are not going to work on this क्यों किसलिए मैं आपको यह बाद में बताऊंगा तो फिलाल के लिए हम इसे इस्तमाल नहीं करेंगे and we are going to hide it so if you are going to hide it we have to create a new one तो अपने अगर पुराना absolute access system hide किया है तो हमें एक नया बनाना होड़ेगा तो नया कैसे बनाएंगे with the use of reference element लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ी जान लेते हैं इसे कहते है history specification tree जहां पर आप कुछ भी inputs देंगे यहां पर input किया जाएंगे specification tree में यहां है काफी सारे toolbar commands उसका भी हम इस्तमाल करेंगे आगे जाके अब देख सकते है tools view menu में जाके tools में देखेंगे तो आप यह आप कई सारे tools देख पाऊगे इसका भी हम आगे जाके इस्तमाल करेंगे आज हम सीखेंगे कि हम किस तरह से अगर menu missing हो जाते तो किस तरह से हम इसे customize करके इन्हें वापस जगा पे ला सकते है सो restore all content, restore all position इसका इस्तमाल करते हुए हम उनकी जगा और यह set कर सकते है आप देख सकते हैं काफी सारे tools है यहाँ बारी बारे से हम इनका इस्तमाल करेंगे और सीखेंगे किस तरह से 2D को 3D में convert किया जाता है तो हम कुछ profiles होंगे 2D में उसका इस्तमाल करेंगे अब देखिए यहाँ पे customize toolbar का गया है इसमें देख सकते हैं कि हम वहाँ जाके restore all commands और restore all position यह करके हम इन्हें वापस बुला सकते हैं अगर कोई missing toolbar है तो ठीक है जैसे कि मैंने कहा कि आप यहाँ पे view menu में toolbar जाके किसी भी missing toolbar को ला सकते हैं जैसे कि graphic properties यह हमें color properties उसकी profile change करने में मदद करता है color से काफी सारे देख सकते हैं आप यहाँ पे उसकी borderline लितिकनेस है हम इसे उपर place करेंगे आगे जाके इसका इसका इस्तमाल करेंगे छीक है जैसे कि मैंने कहा कि हम शुरू करेंगे access से अब यहाँ पे refresh element है first of all toolbar जिसमें हम लेंगे point यह जो है इसे define कर लेते हैं ताकि हमार कि अगर types देखें तो काफी सारे लेकिन हम काम करते coordinates में और x, y, z को हम रखेंगे फिलाल के लिए 0 के click on ok देख सकते हैं कि point आ चुका है अब लेंगे हम tools में से access system को यह रहा tools और उसमें से हम ले रहे हैं एक access system access system को लेने के बाद हमें देना पड़ता है ओ region जिबके हमने point 1 को दिया हुआ है, current निकालते हुए, poke पे click किया है, अब देख सकते है access system create हुआ है, इसमें हम point को hide करते हैं, यह थोड़ी अलग methodology है, point आब यह hide हुचुका है, आप body में जाके एक body insert कर लेंगे, ताकि sketch जो है, वो separately वहार है, ना कि mix हो, हम इसे भी नाम देंगे, body 01 ताकि वो position sketch का, sketch टूर बार आगया picture में, देख सकते हैं, इसमें दो प्रकार के sketch है, एक normal sketch और एक position sketch, हम position sketch पे काम करेंगे, यह हमारी methodology होगी, position sketch में हम देंगे plane, this plane पे हमें काम करना है, हम देंगे point, जो कि हमारा projection point होगा, ना कि वो point देते हुए, हम access में से point देंगे, यह point का इसनमा बिल्कुल भी ने करना है, हम देंगे access में से, ताकि dependency एकसे पे बनी रहे है, then we are going to change its orientation, parallel to line, horizontal और vertical line को चेक करते हुए, click on ok, आप देख सकते हैं कि हम अभी sketch और workbench पे आ चुके हैं, इसी में हमें 2D profile बनानी होती है, देख सकते हैं कि में सारे sketch और के जो टूल बार है, सामन इन सारों का इस्तमाल करेंगे और sketch किस तरह से बना जाता है, आपको दिखाएंगे, तो पहले तो आता है sketch tools, जहाँ पे grid और snap to point का इस्तमाल की आ जाता है, लेकिन हमारे sketch methodology में हम इन दोनों का इस्तमाल नहीं करेंगे, क्यों, तो इनके कुछ decide advantages है, इने use करने का एक reason है, कि यह अगर profile हम create करते हैं, जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ, देखिए, इस तरह से अगर यह activate कर रखा हूँ, और यह profile लेता हूँ, तो यह जो profile है, point to point ही act कर रही है, जबकि हमें waviness की curve अगर required है, तो वो आ नहीं पा रही है, हमें यह point to point ही work करना पढ़ रहा है, जो क अब मैं इसे delete किया हुआ है, अब मैं easily कोई भी profile लेता हूँ, तो मैं line, उसे curve, circle, किसी भी form में tick करके position कर सकता हूँ, कोई भी profile बना सकता हूँ, easily, very easy, so इस वज़ा से इस reason के कारण हम उसे off करते हैं, किसे grid और snap to point को, हमेशा के लिए, अब आगे आप देखोगे कि construction element क्या ह है, उसके लिए मुझे कुछ create करना होगा, condition, मैं condition create करता हूँ, ताकि आपको समझ में आए कि आगे का जो option है, construction element, वो किस तरह से work होता है, पहले मैं कुछ profile बना लेता हूँ, तो आकि आपको समझ में आए कि construction element होता क्या है, देखिए मैंने एक line ले ली, अब आप देख सकत आप यह पूरा dotted line में convert हो गया है, देख रहे हैं, देखिए, तो यह dotted line और supportive construction element के लिए काम आता है, तो इस वज़े से, अगर आप इसे untick करोए, तो यह वापस normal हो जाएगा, देखिए मैंने इसे वापस normal किया है, untick करके, किसे construction element को, तो यह आपको आगे जाके समझ में हो गई, यह rectangle बना रहे है, center rectangle, इसमें काफी वो types होंगे, three point, जो कि देखिए, यह normal हो गया, आपको एक parallel बना के दिखाता हूँ, देखिए, यह parallel है, opposite side सा parallel, in this case, circle है, जो कि एक single point से circle बना सकते है, उसे बाद में आप diameter है, इस तरह से देना हो, हम बाद में देखिए, three point circle है, जिसे three point required होते है, so आसानी से आप various types of various functions से circle achieve कर सकते है, tangent circle होगा, यह point oriented होगा, आप किसी भी दरह से उसे बना सकते है, उसके अंदर types दिये है, drop down window में, तो वहाँ जाके उसका इस्तमाल कर सकते है, बहुत ही आसान है, तो इसमें आप एक condition में create करूँगा, कि अगर आप दे tangent circle कैसे होता है, तो देखें, मैं यह 3 line बना लेता हूँ, जिसमें यह 3 line मैंने randomly बना लिये है, और उस प्रकार से मैं circle पर जाके, tangent circle पर टिक करता हूँ, यह 3 inputs, आप देख सकते हो, मुझे एक ready met three circle मिला है, जो कि वो tangent है, बाद में आता है curve, spline ले सकते हैं, देखें, यह spline है, कि आप जिस तरह से मोड़ना चाहते हो, इसका इस्तमाल कम होता है, यह रहा आपका ellipse, इसमें आपको 2 dimension देने होते हैं, एक लंबाई और इसकी height, देखें, इस तरह से आप कई option इस्तमाल कर सकते हो, और यह रहा line, proper line, profile और line में फरकी है, इसमें खाली line में लेगे, और profile में आप square circle, जो चाहे बना सकते हैं, यह रहा आपका access, यह access हम इस्तमाल करेंगे whenever we want a symmetry object, mirror object, इस time हम इस चीज़ों का use करेंगे, यह रहा normal points, point है, जहाँ आपको मन लगे, आप requirement है, यह पिर कुछ point की जरूरत है, तो यह है overall profile toolbar के commands, जिनके आप practice करते रहे तो अच्छा है, because यह 2D है, और 2D में आपका अगर hands-on हो, तो आपको 3D में कोई दिक्कत आएगी, यह इसकी खासियत है, तो इस तरह से हमने कई commands देखे toolbar में, आशागर तो आपको sketch or workbench, पूरी तरह समझ में आएगा, धन्यवाद, thank you, see you in next video.